Guys welcome back to another video. तो गाइस आज की वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं Xiaomi का एक फोन 10mi को अनबॉक्स। आप देख सकते हैं ये बॉक्स मेरे सामने आ चुका है और अब करेंगे हम इसकी unboxing. और यार मैंने एक नया सेटअप बनाया, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। और गाइस मैं आपको बताना चाहता हूँ यार, this video is powered by GK teleservices, GT road Mandi Gurdaspur. आपके सामने एक टेम्पलेट आ रहा है, उसके ऊपर कॉन्टैक्ट नंबर, फोन और एड्रेस भी सब कुछ लिखा हुआ है। और आप नीचे अगर डिस्क्रिप्शन चेक करेंगे तो आपको वहां पे Google Maps का लिंक भी देखने को मिल जाएगा। तो आप जरूर से वहां पे चेकआउट करना, आपको अच्छी डील्स वहां पे देखने को जरूर मिल जाएंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो गाइस चलिए अब करते हैं इस फोन की unboxing. तो आप देख सकते हैं यार ये जो बॉक्स है काफी सही है देखने के अंदर, और मतलब ब्लैक मैट फिनिश के अंदर आता है, तो काफी सही बॉक्स है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सील्स लगी हुई हैं, और अभी मैं करूंगा इसको अनबॉक्स। तो आप देखना यहाँ पे मैं सील्स की ब्रेक करता हूँ और ये वाली भी ब्रेक कर लेता हूँ। और अब देखते हैं कि यार इसके अंदर क्या क्या कंटेंट्स जो है वो देखने को मिल जाते हैं। तो आप देख सकते हैं ये है बॉक्स, इसके अंदर हम देखते हैं क्या क्या चीज है। सबसे पहले तो यार ये आया है डिजाइंड बाय Xiaomi। तो भाई इसको हम ओपन कर लेते हैं, इसके अंदर क्या है देखते हैं। तो यार मैं धीरे धीरे ओपन कर रहा हूँ। गाइस ये देखिए यहाँ पे हमें एक कवर देखने को मिलता है, इसको मैं बाहर निकालता हूँ और ये कवर हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। काफी सही कवर है और इसके ये जो कटिंग्स फिनिशिंग है ये काफी अच्छी है और काफी अच्छा कवर है ये। चलिए अब आगे देखते हैं कि हमें क्या देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हमें मोबाइल देखने को मिलता है। तो जी हाँ गाइस यार यहाँ पे है हमारा मोबाइल, काफ़ी अच्छा मोबाइल, काफ़ी अच्छे कलर के अंदर। इसकी बात हम बाद में करेंगे। अब हम अगला कंटेंट्स देख लेते हैं कि बॉक्स के अंदर क्या क्या है। ओके गाइस, तो यहाँ पे हमें देखने को मिलती है ये charging cable, type C cable है, आप देख सकते हैं ये केबल। और नेक्स्ट जो हमारे पास अडेप्टर आता है यहाँ पे, चार्जिंग अडेप्टर, ये है चार्जिंग अडेप्टर, काफी सही अडेप्टर है यार, व्हाइट कलर के अंदर काफी सुंदर अडेप्टर है। बाकी यार मैं आपको इसके स्पेसिफिकेशंस बाद में बताता हूँ इस वीडियो के अंदर। और बाकी कुछ देखने को नहीं मिलता, बॉक्स खाली हो चुका है। तो गाइस यहाँ पे आपको बता दूं कि यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलते जो हमारे ईयरफोन्स होते हैं, जो कि अच्छी चीज थी जो कि इन्होंने निकाल दी है अपने फोन से। बाकी यहाँ पे हमें बहुत सारे कंटेंट्स देखते हैं वो मिल जाते हैं। अब हमें देखते हैं हमारा फ़ोन कैसा है। काफ़ी सुंदर फ़ोन देखने में लग रहा है। तो इसको हम ओपन करके इसको बूट करके देखते हैं कि फ़ोन कैसा है।
तो चलिए गाइस अब बात करते हैं अपने फोन की। तो सबसे पहले आप देखिए यार ये फोन, फोन की लुक्स देख लो यार, कितनी सही फोन्स की लुक्स हैं। और अभी हम इसको बूट करेंगे आपके सामने। तो देखो यहाँ पे यार ये स्टिकर लगा हुआ है, इसको हम निकाल लेते हैं आराम से एकदम। और ये ओके ओके, तो ये देखो ये हमारा फोन बाहर आ चुका है गाइस, काफी सही यार यहाँ पे फोन की फिनिश है। और ये देख सकते हो यार पीछे कलर भी काफी सुंदर डिजाइन के अंदर आया हुआ है। और यहाँ पे आपको मैं बता दूं, यहाँ पे एम आई की ब्रांडिंग, यहाँ पे 5G लिखा हुआ है। यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं हमारे कैमरास। यहाँ पे डिस्प्ले देखो गाइस, डिस्प्ले भी काफी अच्छी है। और यहाँ पे जो कैमरा, selfie camera है, ये हमें इन्फिनिटी ओ का देखने को मिलता है, ओ साइज के अंदर डिस्प्ले के अंदर ही आता है। तो चलिए हम करते हैं इसे फर्स्ट बूट। ओके, तो यहाँ पे एम आई आ चुका है भाई और powered by एंड्रॉयड आ चुका है। तो यार मोबाइल तो काफी अच्छा होने वाला है, ये तो मुझे पता लग ही रहा है। बाकी यार ये मोबाइल बहुत ही सही है, मुझे तो पहले ही देखने में बहुत ही अच्छा लगा था जब मैंने इसका बॉक्स देखा था और इसकी स्पेसिफिकेशंस पढ़ी थी। यहाँ पे 5G आ चुका है गाइस। वाह गाइस, यहाँ पे कितना सही इंटरफेस यहाँ पे हमें देखने मिलेगा। और यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे अब सेटअप करना पड़ेगा हमें मोबाइल को। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आ रहा है हमारे सेटअप करने के लिए डिस्प्ले पे। तो काफी सही है यार मोबाइल, आप देख सकते हैं। इसके लुक्स देखो यार, लुक्स भी काफी अच्छे हैं। ये मैट फिनिश के अंदर है तो ये काफी अच्छा दिखने को हमें मिलेगा। हम इसे आगे कर लेते हैं। ओके, यहाँ पे हमें वो लैंग्वेज चूज करने के लिए कह रहा है, तो मैं जल्दी से कर लेता हूँ इसे सेटअप और बाद में बात करते हैं इसके features के बारे में। चलिए गाइस बात कर लेते हैं इसके फर्स्ट इंप्रेशन और लुक्स की। तो देख सकते हैं गाइस आपके सामने ये मोबाइल है, तो आप मोबाइल को देखिए आराम से। यहाँ पे एम आई लिखा हुआ है, यहाँ पे 5G है और ये जो कैमरा है ना काफी बहुत ही अच्छा है, काफी सुंदर है। यहाँ पे हमें फ्लैश लाइट देखने को मिलती है और यार कलर काफी अच्छा है। अब बात करते हैं इसके पोर्ट्स एंड बटन्स की। तो यहाँ पे हमें साइड में देखने को मिलेंगे वॉल्यूम रॉकर्स और फिंगरप्रिंट सेंसर। यहाँ पे हमें पीछे की तरफ देखने को मिलेगा speaker grill, microphone, type C port and 3.5 mm jack port. और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सिम कार्ड ट्रे। तो ऊपर की तरफ आपको नॉइस कैंसिलिंग माइक्रोफोन भी देखने को मिल जाएगा। तो काफी अच्छा फोन है और डिस्प्ले भी काफी अच्छी है इस फोन की और ये best deal लग रही है मुझे इस price point पे 5G के अंदर। तो काफी अच्छा फोन मुझे लगा। अब बात करते हैं यार इसके features की और चलिए आगे मूव करते हैं अपनी video की तरफ। गाइस अब बात कर लेते हैं यार इस फोन के बारे में, इसकी स्पेसिफिकेशंस डिस्कस कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं फोन मेरे सामने पड़ा हुआ है, इसको मैं ऑन करता हूं, इसकी डिस्प्ले देखना गाइस, काफी सही इसकी डिस्प्ले है और काफी अच्छा फोन देखने में हमें लगता है। तो गाइस जितना अच्छा दिखता है ना उतना अच्छा काम भी करता है। इसके कैमरास की अगर मैं आपको बात बताऊं तो 108 मेगापिक्सल का जो है इसके अंदर कैमरा आपको देखने को मिल जाएगा गाइस। जी हाँ, दिस इज एन एपिक, मतलब कि 108 मेगापिक्सल का कैमरा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो काफी अच्छी बात है।
16 मेगापिक्सल का यहाँ पे आपको selfie camera भी देखने को मिलेगा। अच्छी बात है यार, काफी डिसेंट फोन है। selfie camera मैं सोचता हूँ थोड़ा सा और डेवलप कर लेते तो काफी अच्छा होता है इस price point के अंदर। तो काफी अच्छा मोबाइल है यार, इसको ऑन कर लेते हैं हम लोग एक बार फिर से। और अब मैं बताता हूँ यार आपको इसका जो इंटरफेस है कितना सही है और काफी अच्छा जो इसका आपको इंटरफेस है वो आपको देखने को मिल जाएगा। और अब हम अबाउट फोन में चेक कर लेते हैं यार इसका एंड्रॉयड वर्जन। तो मुझे पता है यार ये एंड्रॉयड 10 के अंदर आता है, तो इसको मैं एक बार टैप करके देखता हूं। तो यहाँ पे आपको देखेंगे एंड्रॉयड 10 का यहाँ पे आपको सपोर्ट देखने को मिलता है। बाकी हम बात करें यार इसके प्रोसेसर की, तो यहाँ पे आपको qualcomm snapdragon 750G देखने को मिलता है। हाई परफॉर्मेंस है, तो काफी अच्छा जो यहाँ पे प्रोसेसर आपको देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं यार इसकी बैटरी की, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलती है 4820 मिली एम्पियर आवर की बैटरी। तो काफी अच्छी और डिसेंट बैटरी मैं कहूंगा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। पर अगर यार यहाँ पे थोड़ा सा और इंप्रूव करते तो शायद आपको थोड़ी लंबी बैटरी बैकअप वाली बैटरी भी दे सकते थे इस price point के अंदर। तो यहाँ पे आपको HDR काफी सारे ऐसे कैमरा के अंदर features भी देखने को मिलते हैं। और अब आपको बता दूं कि यार ये फोन जो है ना 5G phone है, इसीलिए यार ये मेरे को बहुत अच्छी डील लगती है। इस price point के अंदर आपको 5G भी देखने को मिल रहा है, 5G, और ये काफी अच्छा है यार। अब बात कर लेते हैं यार इसकी रैम की, तो यहाँ पे 8GB रैम है और 128 GB रोम है इसकी। तो काफी अच्छा मोबाइल मुझे देखने को लगा, काफी अच्छा मोबाइल है यार। आप अगर खरीद लेंगे ना MI का फोन अभी देख रहे हैं तो ये best deal है, मैं आपको बता रहा हूँ। 5G phone भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और आप आराम से इसे यूज कर सकते हैं 4 या 5 साल अच्छे से आराम से, अगर आप एक डिसेंट यूजर हैं तो। ठीक है गाइस, काफी अच्छा यार ये मोबाइल लगा मुझे। आपको सारी स्पेसिफिकेशंस मैंने इस फोन की बता डाली है।
तो गाइस ये थी सारी video. अगर आपको video अच्छी लगे तो video को लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और video को जरूर से शेयर कर देना। और गाइस अगर आपको हमारी unboxing अच्छी नहीं लगती तो कमेंट बॉक्स खुला है, आप नीचे जाके हमें सुजेशन जरूर देना, हम आपको रिप्लाई जरूर करेंगे। तो ये थी सारी video, THANKS FOR WATCHING।